कॉंग्रिस हमेशा से हिंदू विरोधी रही है लेकिन हिंदू क्यों कॉंग्रिस विरोधी नहीं होते शायद वो नहीं समझते कि कॉंग्रिस ने क्या हिया आपको साल दर साल कब घ्योरा देते हुए बताएंगे कि कैसे कॉंग्रिस ने हिंदू का मज़ाग बना दिया 1950 में आया Article 25 कौवेस 1950 में Article 25 को लेकर आई जिससे धर्म परिवर्तन को मानिता दे दी गई और सबसे ज़ादा किसका धर्म परिवर्तन हुआ ये सब जाती है लेकिन ये तो सिर्फ शुरुबात थी नेरों 1950 में Article 28 लेकर आए और हिंदूों से धार्मिक शिक्षा का हक चीद लिया लेकिन Article 30 के तहट अल्प संगिक अपनी धार्मिक शिक्षा दे सकते हैं धार्मिक शिक्षा के बाद निशाने पर थी धार्मिक संस्थाए 1951 में HRCE Act 1951 में Hindu Religious and Charitable Endowment Act ने कराए उन्होंने कारण दिया कि बड़े मंदिरों का रख रखाफ सही से हो सके लेकिन इसकी आर्मिक कबजे कर लिये जिसके तहन भारत में मजूद बड़े-बड़े मंदिरों का प्रवन सरकार ने अपने हाथों में ले लिया और मनमाने ढंग से इनकी संपत्ती का दुरुपियों किया और ये सिर्फ हिंदू के मंदिर पर लागो था बाकि धर्मों या धार्मिक सर्व पर लागो नहीं था 1956 में हिंदू कोर्ट में लाया 1956 में नहरु सरकार हिंदू कोर्ट में लेकर आई लेकिन अर्फ संककों के लिए इन्होंने परसल लॉबोर्ट को बिल्कुल हाथ नहीं लगाया मतलब एक ही है देश में एक जाती कद सविधान कानून से और दूसरी अपने धर्म के कानून के हिसाब से और आज भी यूनिफॉर्म सिबिल कोर्ट से कतराते हैं कॉंग्रेस ने लगाई आरक्षिन की आग कॉंग्रेस आरक्षिन लेकर आई जिससे हिंदूों को बाटने का कांग किया गया जिससे सबसे बड़ा नुकसान हिंदूों को हुआ आरक्षिन की देश में जरूरत थी लेकिन मकार कॉंग्रेस ही इस यूज़ना को 10 साल लागू कर इसे बढ़ाते चले गए और ना ही इससे लोगों को सशक्त बना पाए जब कि लोगों को इसकी लत लगा दी गए इंद्रा का कारेकाल मतलब कि हिंदू बहुसंग्यक होते हुए भारत हिंदू देश नहीं कहलाया जा सकता जब कि आप हमारे आसपास देखेंगे तो सभी मज़भी देश है लेकिन हिंदूों के लिए कोई देश नहीं बचा इसके बाद हिंदूों के एक कानूनी अधिकार और इतिहास निशाने पर थे 1991 में पूजा स्थल कानून 1991 में कॉंग्रेस ने पूजा स्थल कानून बनाया जो बेहत हिंदू गिरोधी कानून था क्योंकि इस कानून के तहत हिंदू, सीख और जैन मुगलों के कबजे से मंदिरों को छोड़ाने के लिए लड़ाई ही नहीं नड़ सकते। उनके पास दलीज सुनने का कोई कानूनी अधिकार ही नहीं छोड़ा गया, हमने लाखों मंदिर और उनका इतिहास खो दिया। उनने सो बयान में माइनॉरिटी कमीशन अप्ट, कॉंगर्स ने अल्ग संकिक आयोग अधिनियम बनाने के बाद अल्ग संकिक आयोग बना दिया। कि जरूरत ही क्या थी। फिर 2004 में कॉंगर्स को छुन लिया, तो कॉंगर्स ने इसका इनाम देदी हुए राम सेतु एफिडेविट बनाया। और भगवाश श्री राम के अस्जित को ही नकार दिया और काल्पनिक बताया। आस्ता और धर्म पर वार करने के बाद अब कॉंगर्स ने हिंदो को ही बदनाम करने का प्लैन बना लिया। 2009 में हिंदू आतंगबादी घोशित ने हिंदू ने कॉंगर्स को चुना तो उसके मतले में कॉंगर्स ने हिंदू को ही टेरर घोशित कर दिया। हिंदू तो कता पूरा